बिंडी जिले की भारोली पंचायद में पूरवा सचिव के द्वारा बिना काम किये निकाली गई राशी के फरजी बुकतान के मामले में एक महीना बीतेने के बाद भी जाँश शुरू नहीं की जा सकी जबकि जिला पंचाय सीओ के द्वारा पांच दिन में जाच कर रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए जनपत पंचायद महगाओं के सीओ को पत्र लिख चुके हैं उसके बाद भी जाच करने की जगा अधिकारियों के द्वारा टाल मटोल की जा रही है गोर तलेबे की भारोली पंचायद के सरपंच बाजशा से हैं और सचिव के द्वारा बिना काम कराएं लाखों रुपे की राशी का आहरण कर लिया गया था जिसकी शिकायत ग्रामिडों की द्वारा कलेक्टर सतीश कुमार एस और जिला पंचायद के सीओ से की गई थी उसके बाद सचिव वेधपाल सेंग के द्वारा सड़क और नाला निर्मार के कार शुरू किये गए थे जकी राशी काहरण पूरु सरपंच के कारकाल में किया गया था इसलिए ग्रामिनों के द्वारा इन निर्माण कारियों का विरोत करते हुए कलेक्टर से शिकायत की गई थी लेकिन राजनेतिक संडरक्षन और अधिकारियों की महरवानी के चलते अभी तक कोई कारवाई नहीं की गई और जाज के नाम पर पूरु सरपंच और सचेव को बचाने का प्रयास किया जा रहा है बड़ी बात तो यह है कि इसमें सरपंच और सचेव के अलावा उपियंत्री मन्रेगा की भी मिली भगत है और हैरानी की बात तो यह है कि जो काम धरातल पर हुए ही नहीं तो उनका मुल्यांकन इन अधिकारियों के द्वारक कैसे कर लिया गया इस मामले पर महगाओं के प्रभारी सीओ पराग जैन को दो बार फोन लगाए गया लेकिन उन्होंने फोन कार्ट दिया